Hello friends, welcome to health tips with doctor Manish. आज सप्लीमेंट सीरीज में हम बात करेंगे Vitamin D toxicity के बारे में। विटामिन डी एक फैट सोल्यूबल विटामिन है। जब हम विटामिन डी लेते हैं तो ये हमारे शरीर में जो फैट होता है उसमें ये इकट्ठा हो जाता है। अगर हम विटामिन डी को ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो ये इकट्ठा होता रहता है और ये toxic लेवल तक पहुंच जाता है। तो जब भी हम विटामिन डी लेते हैं, अगर हम इसे रोजाना ले रहे हैं तो कोशिश करें कभी भी 4000 इंटरनेशनल यूनिट से ज़्यादा विटामिन डी आप रोजाना मत लें। ये Vitamin D toxicity तब होती है जब इसकी मात्रा 150 नैनोग्राम पर एमएल या 250 नैनोमोल पर लीटर से ज़्यादा हमारे शरीर में हो जाती है। जब विटामिन डी toxic लेवल पर पहुंच जाता है तो इसके हमारे शरीर में कई इफेक्ट्स होते हैं। इसकी वजह से हमें उल्टी का दिल कर सकता है, उल्टी हो सकती है, हमारे पेट में दर्द हो सकती है, हमारी भूख कम हो सकती है, हमारे शरीर में कमजोरी हो सकती है, हमें ज़्यादा प्यास लग सकती है, ज़्यादा पेशाब आ सकता है और हमें कन्फ्यूज़न हो सकती है। ज़्यादा मात्रा में विटामिन डी हमारी हड्डियों को कमज़ोर कर सकता है, हमारी किडनियों में पथरियाँ कर सकता है और ये हमारे हार्ट को भी नुकसान कर सकता है। ये जो विटामिन डी की Toxicity है ये बहुत रेयर है। ये उन्हीं लोगों में देखी जाती है जो विटामिन डी को बहुत ज़्यादा मात्रा में लेते हैं या जो डॉक्टर की सलाह से विटामिन डी नहीं लेते। बाकी सब लोगों में विटामिन डी की Toxicity नहीं देखी जाती। हमारे शरीर में Vitamin D toxicity के जो साइड इफेक्ट्स होते हैं उसका कुछ कारण हमारे शरीर में कैल्शियम की मात्रा का बढ़ना भी होता है। जैसे कि आप जानते हैं विटामिन डी हमारे शरीर में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ाता है। तो जब विटामिन डी हमारे शरीर में toxic लेवल तक पहुंचते हैं तो ये हमारे शरीर में कैल्शियम को भी बढ़ा देते हैं। तो ये बढ़ा हुआ कैल्शियम भी हमारे शरीर में साइड इफेक्ट करता है और हमें ये सारे सिम्टम्स हो सकते हैं। तो अगर कभी भी आपके शरीर में विटामिन डी की मात्रा बढ़ गई है तो आप अपने विटामिन डी के सप्लीमेंट्स लेना बंद कर दें और वो सारे खाने अवॉइड करने की कोशिश करें जिसमें विटामिन डी भरपूर मात्रा में होता है। So friends, thank you very much.